IndiGo Airlines की तरफ से, ठीक है। और इसमें जो लेटेस्ट भर्ती आई है इसके लिए यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही उम्मीदवार आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो यार आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ देखो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको जाना है, वहाँ पे आपको अपनी Education Qualification को कमेंट करके बताना है कि आपकी क्या Education Qualification है, जिससे कि मैं वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। यहाँ पे जो IndiGo Airlines की तरफ से भर्ती निकली है, ये ऐसी भर्ती जो है काफ़ी दिनों बाद निकल कर आ रही हैं, क्योंकि ये ऐसी भर्ती बार बार नहीं आती हैं। इसमें मैं आप लोगों के लिए सभी वो डिटेल बताऊंगा जो यहाँ पे रिक्वायर्ड होंगी। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को भी लाइक कर देना, ठीक है। और जिन्होंने अभी तक हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, इन दोनों को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो भी अपडेट होंगी वो सबसे पहले टेलीग्राम और व्हाट्सएप के थ्रू ही मिलेंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसमें जो मैं आपको बता दूं कि अगर आप बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट हैं ना भाई, तो भी इसके लिए आप फॉर्म आवेदन कर पाओगे। कमेंट करके अपनी क्वालिफिकेशन को ज़रूर बताना, मैं सभी के कमेंट्स के रिप्लाई देता हूं, ठीक है। और यहाँ पे जो वैकेंसी निकली है, डायरेक्ट यहाँ पे हायरिंग होने वाली है। फ्रेशर उम्मीदवार भी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप आईटीआई स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा स्टूडेंट हैं, ग्रेजुएशन स्टूडेंट हैं, तो भी आप आवेदन कर पाएंगे। इसमें फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है वो है यहाँ पे अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस, ठीक है। अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस से आप पहले आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों के लिए बेसिक डिटेल के माध्यम से सारी अपडेट देने वाला हूँ। तो गाइज जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए सारी अपडेट देने वाला हूँ, ताकि वो मेन मेन पॉइंट हों, ताकि आप में से किसी का भी टाइम वेस्ट ना हो और आप यहाँ पे आसानी से पूरी डिटेल को समझ पाएँ। तो जो मैंने आपको शुरू में अपडेट बताया था कि यहाँ पे IndiGo Airlines की तरफ से जो है लेटेस्ट भर्ती आई है और इसके लिए फ्रेशर कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट कैसे आवेदन करेंगे और कैसे फॉर्म को भरेंगे, ये सभी प्रोसेस आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा डिटेल बाय डिटेल, ठीक है। तो यहाँ पे जिन्होंने अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर लीजिए। जिसने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया भाई, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। और इन दोनों के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जाकर के भाई फॉलो जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पे फॉलो कर लोगे तो यहाँ पे जब भी यहाँ पे वेबसाइट पे आर्टिकल आएगा, ये सबसे पहले अपडेट आप तक पहुँच पाएगा, ठीक है। यहाँ पे फॉलो कर लेना ताकि आप में से सबके जो जो भी फॉलो करेंगे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे। यहाँ पे देखिए, देखो यहाँ पे जो है IndiGo Airlines की तरफ से जो वैकेंसी निकली है, इसमें दोस्तों कैसे कैसे फॉर्म को भरना है और कोई एग्जाम नहीं है इसमें, ठीक है, और ना ही कोई आपकी फीस वगैरह जाने वाली है, ठीक है। यहाँ पे जो एग्जाम होगा वो टेस्ट होगा, ठीक है, और टेस्ट कैसे होगा वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो ये सभी डिटेल्स देखने के लिए आपको यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन का भी एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आपको बेसिकली जो डिटेल बताई गई है, शॉर्ट डिटेल, ये यहाँ पे पढ़ लीजिए कि यहाँ पे आपका क्या Selection Process रहेगा, यहाँ पे आपकी शैक्षिक योग्यता क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या होंगी, ठीक है, और एज लिमिट क्या होगी। तो ये सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे बताई गई हैं। यहाँ पे कुछ और भी बेसिक डिटेल हैं, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो यहाँ पे IndiGo Airlines की तरफ से जो भर्ती निकली है इनके द्वारा निकाली गई हैं। इसमें टोटल जो पोस्ट है वेरियस ऑफ पोस्ट रखी गई हैं, काफ़ी सारी पोस्ट हैं। और इसके लिए जो ऑफिशियली वेबसाइट है यहाँ पे आपको हमारी ऑफिशियली वेबसाइट जा करके देख लीजिएगा, यहाँ पे चेक कर लीजिए। और ये इंडिगो IndiGo Airlines की जो ऑफिशियली वेबसाइट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, ठीक है। तो वहाँ पे जाकर चेकआउट कर लेना, पूरी डिटेल्स आपको वहाँ पे भी मिलेगी। यहाँ पे बात करेंगे पोस्ट नेम के बारे में, तो यहाँ पे कौन कौन सी पोस्ट निकली हैं, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे। यहाँ पे देखिए officer A O and C S roll and ramp department में है, एग्जीक्यूटिव का पोस्ट है, ऑफिसर का पोस्ट है, ऑफिसर रैंप का पोस्ट है। यहाँ पे ऑफिसर सिक्योरिटी सिक्योरिटी में ये सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में आपका जो पोजीशन है वो देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए सीनियर एग्जीक्यूटिव का है, जूनियर टेक्निकल ऑफिसर का है, और भी यहाँ पे कई सारी पोस्ट देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे अप्लाई मोड की हम बात करें तो यहाँ पे अप्लाई मोड जो होगा वो यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से ही होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको फॉर्म जो भरना है वो आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही भरना होगा। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आप देख पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे अगर मान लीजिए आप आईटीआई स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, बीई या फिर बीटेक स्टूडेंट हैं, तो भाई आप यहाँ पे डेफिनेटली आवेदन कर पाओगे, ठीक है। और इसमें जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं वो आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लास्ट डेट जो देखने को मिलेगी ये आपको 28/11/2024 देखने को मिलेगी। इस डेट से पहले ही आप आवेदन कर लीजिएगा, बाद में करोगे तो आपका जो फॉर्म है वो नॉट एक्सेप्ट होगा, ठीक है। और इसमें जो एज लिमिट रखी गई है वो आप देखेंगे, मिनिमम जो एज है वो 18 वर्ष होनी चाहिए, मैक्सिमम जो एज रहेगी वो यहाँ पे 38 वर्ष रहेगी, तो यहाँ पे 38 वर्ष होना चाहिए। यहाँ पे देखिए Selection Process, Selection Process के बात करें तो यहाँ पे कई लोगों का डाउट होता है सिलेक्शन प्रोसेस कैसे करें, कैसे होगा। देखो यहाँ पे सबसे पहले तो आपका एक इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है, जो कि पर्सनल इंटरव्यू, और यहाँ पे एक रिटन एग्जाम होगा, यानी वो एग्जाम इस तरह से नहीं होगा जो कि आप समझ रहे हो, वो आपका यहाँ पे टेस्ट होगा थोड़ा सा, और उसके बाद यहाँ पे आपका जो मेडिकल फिटनेस है वो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए टाटा स्टील का न्यू रिक्रूटमेंट है, यहाँ पे न्यू हायरिंग चल रही है, तो यहाँ पे क्लिक करके पूरा विवरण देख लीजिएगा। एप्लीकेशन फीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जीरो फीस है। एससी, एसटी और फीमेल और पीएच कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पे जीरो फीस रखी गई है, ठीक है। पीएच कैंडिडेट के लिए भी दोस्तों वो वैकेंसी अवेलेबल होंगी जो कि इनके लिए रिक्वायर्ड होंगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके अपलोड होंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होंगे, यहाँ पे आपको सारे कुछ मेंशन किए गए हैं, जैसे कि marksheet certificate, Aadhaar card, email ID, mobile number, resume वगैरह, सीवी वगैरह, ठीक है, ये आपको अपलोड करने होंगे। अब बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों हाउ टू अप्लाई की, आपको कैसे अप्लाई करना होगा उस प्रोसेस के बारे में। तो चलिए यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए बता देता हूँ कि कैसे फॉर्म को भरना है और कैसे आप जो यहाँ पे आवेदन कर पाओगे।
और दूसरा जो प्रोसेस है वो है ये कि आपको गूगल पर आना है। गूगल पर आने के बाद यहाँ पे सर्च बार का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको लोगों के लिए टाइप करना होगा ऑनलाइन जॉब तक। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ऑनलाइन जॉब तक, ठीक है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे ऑनलाइन जॉब तक टाइप करके सर्च करूँगा, आप देखोगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे टैब देखने को यहाँ पे ऊपर ही मिल जाएगी, जो कि देख सकते हैं W W W dot online job Tak dot online, ठीक है। ये आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल रहा है, इसी पे कर देना है क्लिक। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके कुछ इस तरह से जो पेज है वो खुल के ओपन होगा और यहाँ पे सबसे पहले ही आपको दिखेगा IndiGo Airlines recruitment for fresher candidate, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसी पर आपको कर देना होगा यहाँ पे क्लिक, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद जो मैंने आपको डिटेल बताई है, बेसिक डिटेल, वो आपको लोगों के लिए पढ़ लेनी है, यहाँ पे समझ लेनी है, ठीक है ना। क्योंकि जब आप बेसिक डिटेल्स को आसानी से समझ लोगे तो आप आवेदन करने में कोई दिक्कत या झंझट आपको नहीं होगा, आप आराम से फॉर्म को भर पाओगे। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे लिंक जो है वो देखने को आपको मिल जाएंगे, जैसे कि अप्लाई का लिंक हो गया, नोटिफिकेशन का लिंक हो गया, ठीक है। आपको क्या करना है, अप्लाई का जो सामने आपको लिंक दे रखा है इस पर आपको क्लिक करना है फाइनली। एंड जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आप देख सकते हैं कि आपके सामने ये बहुत सारी वैकेंसी यहाँ पे ओपन हो जाएंगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। या आपकी लोकेशन भी अलग-अलग देखने को मिलेंगी, कब पोस्ट की गई है वैकेंसी वो भी आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है सीएस डिपार्टमेंट में मुंबई लोकेशन के लिए ही। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे officer A O and C S department जो डिपार्टमेंट रहेगा आपका, ठीक है। तो इसके लिए बहुत सारी वैकेंसी अवेलेबल है। जो भी उम्मीदवार आवेदन करना चाहता है भाई, आपसे रिक्वेस्ट यह है कि सबसे पहले तो यार वैकेंसी को देख लेना किसमें क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए ये वैकेंसी है सीनियर एग्जीक्यूटिव रैंप की, अगर मुझे इसमें आवेदन करना है तो मैं क्या करूंगा, इसमें पूरी जो डिटेल बताई गई होंगी वो यहाँ पे पहले तो देख लूँगा, ठीक है, क्योंकि मेरे Education Qualification के अकॉर्डिंग है या नहीं है। यहाँ पे देखिए लोकेशन देखने को मिलेगा, यहाँ पे कंपनी का नेम देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स जो है वो देखने को यहाँ पे मिलेंगी। और इसमें आपको यहाँ पे जो वैकेंसी है, ये वैकेंसी दोस्तों उन लोगों के लिए निकाली गई है जो लोगों के यहाँ पे मान लीजिए बीई या फिर बीटेक कैंडिडेट है, ठीक है ना, तो वही उम्मीदवार यहाँ पे आवेदन करेंगे। इसके लिए अगर मान लीजिए आप आवेदन कर भी लेते हैं, ठीक है, और अगर मान लीजिए आपकी यहाँ जो बी या फिर बीटेक उम्मीदवार नहीं है और दूसरे उम्मीदवार हैं डिप्लोमा वगैरह, तो भाई आपका ये फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। और आप अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग ही फॉर्म आप भर पाएंगे। यहाँ पे और भी कई सारी वैकेंसी हैं, जैसे ऑफिशियल रैंप की जो लोकेशन रहेगी मुंबई में, ठीक है। अगर आप कोई भी वैकेंसी के लिए आवेदन करते हो तो सबसे पहले भाई क्वालिफिकेशन को जरूर से चेक कर लेना, ठीक है। तो देखो ये जो वैकेंसी है, ये मान लीजिए यहाँ पे जो ऑफिसर सिक्योरिटी की है, ठीक है, डिपार्टमेंट सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में, अगर आपने यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन वगैरह कर रखा है, ठीक है, तो भाई आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। और यहाँ पे जो है पूरी आपको डिटेल्स दी गई हैं कि आपका मिशन क्या रहने वाला है, ठीक है, आपकी जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी, ये सभी डिटेल्स आप लोगों के लिए यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे चेक कर लेना। अप्लाई करने के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में यहाँ पे तभी जो है आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा, ठीक है। यहाँ पे आप ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद तब लॉगिन करेंगे। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना होगा। एंड जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, दोबारा से ईमेल आईडी, एक यहाँ पे पासवर्ड को बना लेना, ठीक है, जो पासवर्ड आपको ध्यान में रहे, ठीक है ना। और यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम, यहाँ लास्ट नेम, यहाँ पे आपका कंट्री का कोड, ठीक है, मोबाइल नंबर, यहाँ पे ये सारी डिटेल्स को आपको यहाँ पे देना होगा और उसके बाद यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना होगा। तो आगे जो फॉर्म आपका खुलेगा वो आप लोगों के लिए पूरी डिटेल्स के साथ में खुलेगा। वहाँ पे अपना नाम, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, और ठीक है, और आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना, रिज्यूम को अटैच करना, ये सारी डिटेल्स वहाँ पे आपके आप लोगों के से पूछी जाएंगी। तो आई होप यहाँ तक आप लोगों के लिए समझ में आ गई होगी सारी डिटेल। कोई डाउट हो किसी का भी तो कमेंट करके जरूर से पूछ लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। वरना हम जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।